स्वागत है बच्चों आप सबका ऑनलाइन क्लासेस में। ऑनलाइन क्लासेस के सीरीज़ में आज हम क्लास नाइन्थ सामाजिक विज्ञान क्लास के अंतर्गत भूगोल विषय में लेसन दो, भारत का भौतिक स्वरूप के अंतर्गत द्वितीय स्वरूप द नॉर्दर्न प्लेन या उत्तर का विशाल मैदान के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके पहले के वीडियो में आपने देखा कि उत्तर का पर्वतीय भाग यानी हिमालय का पर्वतीय भाग के बारे में आपको विस्तार से बताया गया है और आज हम द्वितीय भाग यानी द नॉर्दर्न प्लेन पर विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहले उत्तर भारत के मैदान में मुख्य रूप से तीन नदियों, ये जो हमारा उत्तर भारत का मैदान आप देख रहे हैं जो पूरा कलर का रखा है, यह पूरा है उत्तर भारत का विशाल मैदान। और इस मैदान के निर्माण में मुख्य रूप से तीन नदियों की महत्वपूर्ण भूमिका है। सिंधु नदी सिंधु नदी आपको पता है यहाँ से निकल करके जस्कर कराकोरम से होते हुए और दक्षिण की ओर आकर के फिर अरब सागर में गिरती है। तो मुख्य भूमिका सिंधु नदी, फिर है गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी। इन तीन नदियों की महत्वपूर्ण भूमिका है उत्तर के विशाल मैदान के निर्माण में। ठीक है, तो आप बहुत पेशेंस के साथ ध्यान से देखें और सुनें, जिससे कि आपको लेसन को समझने में कठिनाई ना हो। और जो है उत्तर के विशाल मैदान को मुख्य रूप से आप देखिए इतना विशाल मैदान है, छह भागों में बांटा है। तो पहला भाग है ये आप देख रहे हैं राजस्थान में है, राजस्थान का मैदान। दूसरा है पंजाब हरियाणा का मैदान। और ये जो गंगा का मैदान है इसको भी तीन भागों में बांटा गया है और तीन भाग में है, पहला ऊपरी गंगा का मैदान, मध्य गंगा का मैदान और निचली गंगा का मैदान, और उसके बाद है ये ब्रह्मपुत्र का मैदान। इस प्रकार से मैदानी भाग को इन भागों में बांटा गया है। तो आइए हम क्रमशः एक एक करके सभी मैदानी भागों का विस्तृत और जहाँ तक कोशिश है पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। तो पहले देखते हैं राजस्थान का मैदान। राजस्थान के मैदान को दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं और यह है उत्तर और यह है दक्षिण, यानी उत्तर का उत्तरी राजस्थान का मैदान और दूसरा ये दक्षिणी राज, ये है उत्तरी राजस्थान का मैदान और दूसरा दक्षिणी राजस्थान का मैदान। दक्षिणी राजस्थान का मैदान ये जो मैंने बताया है यह है मरुस्थलीय। इस मैदान की प्रसिद्ध नदी है लूनी नदी। कौन सी है, ध्यान से देख लें, पूछा भी जाता है कभी-कभी कि राजस्थान की मुख्य नदी कौन सी है, तो आंसर क्या होगा, लूनी नदी।
और इसके अलावा जो ये है ऊपर का उत्तरी राजस्थान का मैदान अरावली पर्वत, यहाँ यह है अरावली पर्वत है समानांतर इसके। तो अरावली पर्वत के नज़दीक होने से ये उत्तरी भाग क्या है, रॉकी है, ठीक है। मैंने क्या बताया, ये जो उत्तरी राजस्थान का है भाग, यह अरावली पर्वत के समानांतर है और इसके कारण यह भाग कैसा है, रॉकी यानी कि पहाड़ी भाग है। और ऊपर का क्षेत्र बांगर है। बांगर का अर्थ है पुरानी जलोढ़ मृदा। बांगर, खादर और ये तराई, इन सब के बारे में इसके पहले वीडियो में मैंने आपको विस्तार से बता रखा है। तो यहाँ ज़्यादा ना बताकर आपको सिर्फ इन्हीं मैदानी भागों के बारे में बताऊंगी, जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, ठीक है। और दक्षिण राजस्थान मरुस्थल, ये जो मैंने बताया दक्षिण का भाग इसका मरुस्थली है और इसका मरुस्थली होने का कारण ये है कि अरब सागर, यहाँ जो अरब सागर से उठने वाले मानसून हैं और ये मानसूनी मानसून हवाएं जो है अरावली शाखा के पैरेलल, ये जो मैंने बताया अरावली शाखा है और ये मानसून यहाँ से उठकर इसके पैरेलल है और ये पर्वत इन मानसूनी हवाओं से वर्षा नहीं करा पाती, इस वजह से ये मरुस्थलीय या डिजर्ट है। चूँकि बंगाल की खाड़ी, यहाँ पर जो बंगाल की खाड़ी है पूर्व दिशा में, तो बंगाल की खाड़ी में ये जो हवाएं नमी युक्त आगे चलती हैं, यहाँ तक पहुँचते पहुँचते ये नमी से खाली हो जाती हैं, यानी बिल्कुल ही नमी युक्त नहीं रह जाती हैं और इस वजह से ये यहाँ पर वर्षा नहीं कर पाती हैं। दूसरा ये देखते हैं जो हमारा मैदानी भाग है, पंजाब हरियाणा का मैदानी भाग। यह मैदान सिंधु और उसकी सहायक नदियों से बना है। दूसरा जो है पंजाब और हरियाणा का मैदान, इसमें सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों से बना है। सिंधु की सहायक नदी कौन कौन सी है? सतलज, ब्यास और रावी। नदियाँ जैसा कि आपको पता है जिस क्षेत्र से भी बहती हुई आगे बढ़ती हैं अपने साथ कुछ न कुछ अवसाद लेकर बढ़ती हैं, जिससे मैदानों का निर्माण होता है। तो यहाँ पर जो सिंधु नदी है, सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियों ने इस मैदान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। और उसके बाद है, जैसा कि मैंने बताया ये गंगा का मैदानी भाग है। तो गंगा के मैदानी भाग को भी तीन भागों में बांटा है। इसमें ऊपरी गंगा, फिर मध्य गंगा और निचली गंगा। तो सबसे पहले हम देखेंगे ऊपरी गंगा। इसमें गंगा, यमुना, शारदा, काली और रामगंगा नदियों की मुख्य भूमिका है। ठीक है, आपको पता है गंगा, यमुना और इस प्रकार से काली काली नदी और इसकी जो सहायक है रामगंगा नदियाँ इस मैदान के निर्माण में अपनी अहम भूमिका निभाती हैं। गंगा नदी सिंधु व ब्रह्मपुत्र नदियों की अपेक्षा सर्वाधिक जलोढ़ का निक्षेप करती है, क्योंकि इसका प्रवाह क्षेत्र अधिक है, तो इसलिए यह सिंधु और ब्रह्मपुत्र नदी की अपेक्षा अधिक जलोढ़ का निक्षेप करती है।
और यह जो है इसका क्षेत्र भी सर्वाधिक है। उसके बाद हम देखते हैं मध्य गंगा का मैदान। इसका निर्माण अधिकतर उत्तर प्रदेश, ये जो देख रहे हैं उत्तर प्रदेश और कुछ बिहार का भाग भी इसमें आता है। भावर, खादी, खादर और तराई की बेल्ट इस एरिया में सर्वाधिक देखने को मिलती है। कहाँ पर? मध्य गंगा के मैदान में। ये उत्तर प्रदेश और ये आप देख रहे हैं बिहार के क्षेत्र में भी है। और उसके बाद है जो है ये निम्न गंगा का मैदान, ठीक है, निचला गंगा का मैदान। जैसा कि आप जानते हैं गंगा का विस्तार उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश तक इसका विस्तार है और इसके इसमें पटना से लेकर पश्चिम बंगाल तक इसका विस्तार है, ठीक है। इसकी विशेषता यह है कि विशेष रूप से इस मैदान में कहाँ पर निचली जो निम्न गंगा का मैदान है यहाँ पर चावल की खेती विशेष रूप से होती है, क्योंकि यहाँ नमी इस मैदान में हमेशा बनी रहती है। लेकिन इसके साथ ही इस नमी युक्त और जो है गर्म क्षेत्र होने के कारण यहाँ पर विषैले और हानिकारक जीव भी बहुत अधिक मात्रा में पनपते हैं, क्योंकि यह क्षेत्र नम व आर्द्र या कह सकते हैं हॉट और ह्यूमिड है, जो कि विभिन्न प्रकार के बीमारी का कारण बनता है, जैसे मलेरिया, चिकनगुनिया और डेंगू। इस क्षेत्र में मोस्टली बीमारियाँ आपको देखने को मिल जाएंगी। और अंत में हमारा जो मैदानी भाग है बच्चों, यह है ब्रह्मपुत्र का मैदान। यह मैदान पश्चिम को छोड़ करके तीन और पहाड़ियों से घिरा है, ठीक है। <clears throat> ये जो तीन और पहाड़ियाँ हैं इसके, ये तीन और पहाड़ियाँ हैं, गारो, खासी, जयंतिया, इनसे घिरा हुआ है। और नामचा बरवा व ऊपर की ओर कंचनजंगा पर्वत इसको घेरे हुए हैं। किंतु असम क्षेत्र, ठीक है, असम क्षेत्र में इस इस मैदान का यह जो है एरिया मैदान का रूप ले लेता है। ब्रह्मपुत्र नदी ने ऊपर नामचा बरवा, ठीक है ना, ये जो नामचा बरवा है, इन पर्वत श्रेणियों को काट कर जलोढ़ मैदान का निर्माण किया है। यह मैदान अन्य मैदानों की अपेक्षा, अन्य कौन से, ये जो मैंने आपको बताया है राजस्थान, पंजाब और गंगा का मैदान, इन मैदानों की अपेक्षा छोटा है। कौन सा? ब्रह्मपुत्र का मैदान इनसे छोटा है। इसका विस्तार अधिकतर असम में और कुछ भाग मेघालय में है। यहाँ पर असम में और कुछ भाग यहाँ पर है मेघालय में। तो यह थी आपको समझाने के लिए उत्तर के विशाल मैदान। आशा है वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे कि इसी लेसन के अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत आ जाए। तो मिलते हैं अगले जो पर्व इसका जो क्या है फिजिकल फीचर है, इससे संबंधित अगले वीडियो के लिए। तब तक आप इंतज़ार करें। Thank you, take care.